जय माता दी, जय मा कमक्षा, जोति शास्त्र में, यदी संतान उत्पन नहीं हो रही हो तो हर ग्रह के अपने-पने कुछ नियम बताए गए हैं। तो यदी चंद्रमा की वज़े से बच्चे उत्पन नहीं हो रहे हो और संतान प्रतीबन धात्मक योग है। तो चंद्रमा ग्रह की वज़े से संतान उत्पन नहीं हो रही हो। तो ये मान करके चले कि पिछले जनम में माता का शराफ है या मोसी या सास का शराफ है या गुरु पतनी का शराफ है या किसी अन्य सद्वा इस तरीक के दिल को दुखानी के कारण, आपको इस जनम में बच्चे उत्पन नहीं होते हैं। इसलिए कहते हैं कि अपनी मा, मोसी, सास, गुरु की पतनी यानि गुरु मा और कोई भी विवाहिता इस्त्री के दिल को नहीं दुखाना चाहिए, उनके चर्णिश्वस करके उनसे आशिरवाद लेना चाहिए. यदि कोई मनुष्य अपने घमंड में आकरके, अपने देह के घमंड में आकरके, अपने धन के घमंड में आकरके, यदि कोई इन इस्त्रीयों का दिल दुखाता है, तो उसके याँ पिछले जनम के शराप और ज़्यादा बढ़ जाता है और उसके बच्चे पेदा नहीं होत चंद्रमा को प्रसंद करना होता है। करना पड़ता तब जाकर के इस श्राफ से मुक्ति मिलती है तो मेरी आप सबसे विनम्न निवेदन है कि ऐसा कोई भी पाप कर्म ऐसा कोई भी श्राफ लेकर के इस दुनिया से मत जाओ क्यों कि जो विक्ति आया है उससे जाना तो अनिवारी है और उसका पुनर जन्म भी होना अनिवारिय है ये संसार का नियम है कि आज हम पेदा हुए है तो धीरे-धीरे समय आने पर व्रद्धावस्ता आने पर प्रोडवस्ता आने पर इश्वर के नियम के मुताबिक मृत्यू को तो प्राप्त होना ही होना है और अपने किये गए कर्मों का फल अगले जनम में भोगना पड़ता है तो जो पिछले जनम के पाप कर्म हैं उनका भी आप प्राश्चित कर्म करके उसको कम कर सकते हो अपन्तु विश्वास रखना पड़ेगा शुरदह रखना पड़ेगी और समर्बन भाव रखना पड़ेगा इश्वर के प्रति तो शीव चालीसा का पाठ करना चाहिए, ओम नमस्षिवाय मंत्र का जप करना चाहिए, हर सोमार को रुद्र अभीश्य कराना चाहिए, शीव जी के जितनी जादा से जादा उपासना हो सके वो करो, शीव तांडव इस्तरोत का पाठ करना चाहिए, रुद्रास्टकम का पाठ करना चाहिए और विशेस तोर से किसी भी इस्तरी की हाय बद्धुआ नहीं लेना है सभी इस्तरियों के पतनी को छोड़ करके सभी इस्तरियों के चणिशपश करे और उनसे आशिरवात प्राप्त करे तब जाकर के पिछले जनम के कर्म के श्राफ से मुक्ती मिल सकती है तो यदी चंद्रमा की वजह से संतान उत्पन नहीं हो रही हो तो उसका ये उपाय हमने आपको बता दिया है क्योंकि कई बार पिछले जनम के कर्म के अनुसार मनुष्य पाप कर्म करके आता है और फिर जो है बच्चे पेदा नहीं होते हैं जैसे की चंद्रमा के साथ राहु पंचम भाव में बेड़ गया हो तो माता का शिराप लगता है पित्र दोश्क लगता है उससे पुत्र संतान में उत्बाधा उत्पन होती है और कभी-कभी चंद्र राहु की वज़े से यदि पुत्र उत्पन हो भी गया तो उस पुत्र की उन्नती में बाधाएं उत्पन होती है इसलिए चंद्रमा यदि पुत्र उत्पन करने में दिक्कत प्रदान करें तो आपको श्रीव जी का पूजन देवी जी का पूजन करना ही करना पड़ेगा क्योंकि चंद्रमा जो है मात्र कालक गरह माना गया है जैमाता दी जैमा का मक्या